नमस्कार दोस्तो डिफेंस ने उचके एक नए एपिसोड में आप से भी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो भारत अपने पंडूब्यों में सूपर बेपन अत्या धुनिक टेकनोलोजी से लेस F21 टॉर्पीडो को लगाने वाला है अपनी नई पंडूब्यों में जो भारत ने फ्रांस से खरीदा है तो चले आपको बताते हैं या जो टॉर्पीडो है कितना सकती साली है और हमारे भारती नो सेना की ताकत है कितनी ज़्यादा बढ़ने वाली है इस टॉर्पीडो की मदद से पूरी जानकारी आपको देते हैं अगर आप लोग सच्चे भारती है तो पूरा वीडियो को देखेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि फ्रांसीसी कमपनियों ने भारत के लिए एक नया ओफर दे दिया है और एफ-21 हैवी बेट टॉर्पीडो को अपनी पंडुब्यों में लगाने का जो प्रस्ताव हो दे दिया है इसके साथ ही मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ब्राजील की जो नो सेना है वो स्कार्पीन स्रेंडी की पंडुब्यों में इस टॉर्पीडो को इस्तमाल कर रही है और यह जो टॉर्पीडो का फियदा ताकतवर होने वाला है फ-21 टॉर्पीडो जो की अत्याधुनिक टेकनोलोजी से लेस होगा जिसमें B-2211D वोर हेड को लगाये जाएगा और इसका जो वजन होने वाला है 250 किलो ग्राम तक होने वाला है इसके साथ ही इस टॉर्पीडो की लंबाई 1.02 मीटर होने वाले इसके साथ ही जो ब्यास होगा वो 533.4 मिली मीटर का होने वाला है और यह जो टॉर्पीडो है भारत की स्कॉर्पीन सम्मरीन में लगाया जागा जिससे स्कॉर्पीन सम्मरीन की जो ताकत है वो काफी अदब बढ़ने वाली है तो यह भारत का एक नया घातक हतियार जिसको देखकर चिन और पाकिस्तान की हालतें खराब हो चुकी है तो आपका क्या करना इस टॉर्पीडो के बारे में हमें नीचे कमेंट करके बताएगा ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए